नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल PRINCE EDUCATION POINT पर। साथ फाइनली दोस्तों CTET Dec 2021 के एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी अनाउंस कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, तो सब कुछ मैं आप सभी को डिटेल्स में बताने वाला हूँ उसके बारे में। साथ ही आपके ये भी बताऊँगा एप्लीकेशन फ़ीस कितनी होगी, साथ ही आपकी एलिजिबिलिटी कितनी होनी चाहिए, कौन कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, कब तक आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, और भी काफ़ी डाउट्स होंगे आपके जो इस Video में कवर होने वाले हैं। तो आप सभी के लिए Video बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है और साथ ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी मैं आप सभी को दिखाने वाला हूँ। तो देखिएगा Video आप सभी के लिए Video हेल्पफुल रहने वाला है, Video के साथ अंत बनी रहेगा। अगर आप इस Video को देख लेंगे तो आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा। तो चलिए Video को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह की Video सबसे पहले पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों Video को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग देख सकते हैं, आप सभी के सामने नोटिफिकेशन जिसमें कि आपके 56 पेजेस हैं। ठीक है दोस्तों, तो देखिए वन बाई वन करके बात कर लेते हैं। इन्फॉर्मेशन बुलेटिन क्या है आप सभी के लिए CTET Dec 2021 के लिए। सबसे पहले बात करते हैं आप सभी के एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में। ठीक है, जो कि आप डेट्स भी यहाँ पे देख पा रहे होंगे। एप्लीकेशन फॉर्म की एक डेट्स यहाँ पे दे रखी है जो कि आप इस लाइन में पढ़ सकते हैं। ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म की डेट बात करें तो 20 सितंबर 2020 यानी आज से आपके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। और साथ ही जो आप अप्लाई कर पाएंगे वो आप 19 अक्टूबर 2021 तक आप अप्लाई कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, 19 अक्टूबर तक आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। आगे बात कर लेते हैं, देखिए आपकी एप्लीकेशन यानी कि फ़ीस के बारे में। तो यहाँ पे देख देख रखा है तो कि आप देख सकते हैं इसी डेट तक आप अपने एप्लीकेशन भी फ़ीस सबमिट कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, फ़ीस भी सबमिट इसी डेट तक कर पाएंगे, कितने तक, 20 तक। और आपका एप्लीकेशन की लास्ट डेट जो हो जाएगी वो 20 तक हो जाएगी। ठीक है, जो मैं आपको बता चुका हूँ उन्नीस उन्नीस अक्टूबर को आपकी लास्ट डेट होगी और फीस जो कर पाएंगे वो एक दिन एक्स्ट्रा मिलेगा जिसमें कि आपकी ट्वेंटी अक्टूबर रहने वाला। ठीक है, अब आगे बात करते हैं, देखिएगा आपके एग्जाम डेट्स के बारे में जो कि आप स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। एग्जाम डेट के बारे में बात करूँ तो एग्जाम डेट यहाँ पे दे रखी है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि आपका इस बार सीबीटी एग्जाम होगा तो काफ़ी शिफ्ट में आपका एग्जाम होने वाला है। तो एग्जाम डेट भी यहाँ पे दे रखी है थर्टीन ऑफ द, यहाँ पे कितना दे रखा है, thirty sorry sixteen of December से लेके आपका एग्जाम जो है sixteen of December two thousand twenty one से लेके और थर्टीन जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक आपका एग्जाम चलने वाला है, जो कि आप देख सकते हैं वन ट्वेंटी सिक्स दिन के आसपास आपके चलने वाला है, ट्वेंटी सिक्स डेज के आसपास सीबीटी एग्जाम होने वाला है, यानी कि ऑनलाइन आपका एग्जाम होगा। ठीक है, अब देखिएगा आगे बात करते हैं सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी के बारे में। कंप्लीट डिटेल जान लेते हैं क्या है इसके लिए। एग्जामिनेशन मैं आपको बता चुका हूँ, डेट यहाँ पे देख सकते हैं, एग्जामिनेशन की डेट वो आप, आप यहाँ पे देख लीजिएगा। इन डेट्स में आपका एग्जाम जो है कंडक्ट कराया जाएगा। ठीक है, आगे जान लेते हैं मेन मेन बात इस Video में कवर करने वाला हूँ। ठीक है, अब देखिएगा आपके लिए वन बाई वन करके बात करते हैं हम कि क्या है, मतलब यहाँ पे कुछ बेसिक सी डिटेल्स दे रखी हैं। नोटिफिकेशन अगर आप कंप्लीट पढ़ेंगे तो कोई भी डाउट नहीं रहेगा, इसके बाद मैं आपको बोलना चाहूँगा। ठीक है, अब आगे बात करते हैं, देखिएगा सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके देखिए एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। ठीक है, एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो एप्लीकेशन फ़ीस अगर जनरल ओबीसी कैंडिडेट हैं, अगर आप एनसीएल, अगर आप सिंगल एक पेपर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उसमें आपको वन थाउजेंड रुपीज़ देने होंगे, यानी एक हज़ार रुपये आपको पेमेंट करना होगा। साथ ही अगर आप देखिए दोनों पेपर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, बोथ पेपर यानी फर्स्ट और सेकंड पेपर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको बारह सौ रुपये पेमेंट करना होगा, एक हज़ार दो सौ रुपये। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं, देखिएगा एस सी एस टी और आपका फिजिकल कैंडिडेट वगैरह होते हैं, उनके लिए जो फीस रखी गई है वो कितनी होती है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, पाँच सौ रुपये फीस रखी गई है सिंगल पेपर के लिए। साथ ही अगर आप दोनों पेपर देना चाहते हैं तो उनके लिए छः सॉरी पाँच सौ रुपये उसके एस सी एस टी वालों के लिए सिंगल पेपर के। अगर आप डबल पेपर देना चाहते हैं तो छः सौ रुपये उनके लिए पेमेंट रहने वाला है, ठीक है, एस सी एस टी या फिजिकल हैंडीकैप्ड, ठीक है, ये चीज़ आपकी रहने वाली है। पेमेंट आपको देखिएगा आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, जो कि अगर आप चालान से करना चाहें तो चालान के थ्रू भी आप कर सकते हैं, ठीक है भाइयों, ये बात आप इसमें रहने वाली है। आगे जान लेते हैं इसके बारे में सब कुछ डिटेल्स में। मेन मेन मैं बातें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। और बाकी देखिए यहाँ पे कुछ कंटेंट्स दिया गया है इस नोटिफिकेशन में, काफ़ी डाउट्स हैं, मतलब इस वीडियो में मैं आपको कवर करने वाला हूँ, ठीक है ना, वन बाई वन करके कवर करूँगा, क्योंकि देखिएगा आपको ये नोटिफिकेशन है आपका। और ये देखिए आपका एग्जाम शेड्यूल्ड के बारे में भी आपको मैं बता देता हूँ। एग्जाम की बात करूँ तो आपको मैं एग्जाम डेट ऑलरेडी पहले बता चुका हूँ, इस डेट में आपका एग्जाम होगा। और साथ ही एग्जाम की जो शिफ्ट है यानी फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट, दो शिफ्ट में आपका एग्जाम लिया जाएगा। और यहाँ पे देखिए टाइमिंग भी फर्स्ट शिफ्ट का टाइमिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं। टाइमिंग कितना दिया गया है, साढ़े नौ से लेके आपका दस बारह बजे तक आपका एग्जाम होने वाला है फर्स्ट शिफ्ट में, जो कि दो घंटे का सॉरी ढाई घंटे का एग्जाम होगा। साथ ही आपका सेकंड शिफ्ट की बात करूँ तो ढाई बजे से लेकर शाम के पाँच बजे तक आपका एग्जाम लिया जाएगा, जो कि ढाई घंटे का एग्जाम रहने वाला है, ठीक है। तो एग्जाम का सिस्टम ये रहने वाला है शिफ्ट वाइज, ठीक है ना। अब बात करते हैं, देखिएगा ऑनलाइन एप्लीकेशन के बारे में आपको बता चुका हूँ, आप भर दीजिएगा, ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं इसके, ठीक है ना। तो चलिए आप बात करते हैं आपके एलिजिबिलिटी के बारे में, ठीक है। एलिजिबिलिटी की अगर हम बात करें तो इस वीडियो में देखिएगा काफ़ी कैंडिडेट वीडियो देखते हैं लेकिन काफ़ी डाउट्स रह जाते हैं उनकी एलिजिबिलिटी को लेके, लेकिन मैं आपको इस डाउट को भी क्लियर कर दूंगा इस वीडियो में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यानी कि पहला नंबर जो पॉइंट लिखा हुआ है ये आपका मैं बताने वाला हूँ सबसे पहले प्राइमरी लेवल के लिए, यानी फर्स्ट पेपर जो आपका होने वाला है प्राइमरी लेवल का जो एग्जाम होता है उसके बारे में, ठीक है ना। सबसे पहला नंबर पॉइंट मैं आपको डिस्कस कर लेता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको सिंपल सी बात है, टेन प्लस टू आपका क्लियर होना चाहिए और विद फिफ्टी परसेंट होना चाहिए साथ में। और यहाँ पे देखिए आपका अगर कोई भी आप स्पेशल एजुकेशन या फिर डिप्लोमा कर रहे हैं तो उसमें आपको मैं बोलना चाहूँगा आप सेकेंड ईयर के कैंडिडेट होने चाहिए, तो ही आप इसके लिए एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। इस चीज़ का आप ध्यान रखना होगा। इनके अब डिप्लोमा कर रखा है तो टेन प्लस टू के बाद जो डिप्लोमा होता है स्पेशल में, अगर आप किसी से भी आप डिप्लोमा कर रखा है कि कोई भी, तो उसको आपको सेकेंड ईयर में होना ज़रूरी है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले नंबर पॉइंट में भी लिखा हुआ है। और साथ ही देखिए सब पॉइंट में यहाँ पे लिखा हुआ है केवल फाइनल ईयर के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर उनका चार साल का हो डिप्लोमा या फिर डिग्री हो तो भी, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं यानी कि एक डिग्री है जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं B Ed B L Ed की डिग्री होती है ये वाली, तो ये आपकी चार साल की होती है। इसमें आप फाइनल ईयर का कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकता है, थर्ड ईयर वाले या सेकंड ईयर वाले इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। अपीयरिंग में अगर बंदा है कोई भी, तो बी एड हो या बी एल एड हो या फिर आपका कोई स्पेशल एजुकेशन का डिप्लोमा हो, उसमें आपको मैं सिंपल सी बात है कि आप फाइनल ईयर के कैंडिडेट होने चाहिए तो ही आप इसके लिए एलिजिबल होंगे और अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो सिंपल से तरीके से यहाँ पे मेंशन कर रखा और एक बार आप अच्छे से रीड कर लेंगे तो आपको ध्यान रखना होगा। और आपको साथ ही मैं बता रहा हूँ फिफ्टी परसेंट मार्क आपके एग्रीगेट होना चाहिए तो ही आप इसके लिए एलिजिबल होंगे, वरना अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। यानी कि आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं या फिर देखिए आपका स्पेशल एजुकेशन कोई भी है या फिर आपका बीएड वगैरह है, कुछ भी है, बीएलएड हो या फिर डिप्लोमा है, तो उसमें भी आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना ज़रूरी है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है भाई। तो ये मैंने आपको बता दिया प्राइमरी लेवल के लिए, ठीक है। अगर मैं बात करूँ देखिएगा आपके सेकेंडरी लेवल की बात करूँ तो आपका फिफ्थ सिक्स क्लास से लेके एट क्लास तक के लिए जो होता है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ, ग्रेजुएशन एंड पास्ट ऑफ और appearing final year student of elementary education, जो कि अगर आपने डिप्लोमा अगर आप कर रहे हैं, साथ ही आपने आप ग्रेजुएशन भी कर रखा है, ग्रेजुएशन के साथ आपने डिप्लोमा किया है तो आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और देखिए सेकंड नंबर पे क्या पॉइंट दिया गया है, यहाँ पे दे रखा है ग्रेजुएशन विद, यहाँ पे दे रखा है at least fifty percent marks and आपका appearing first year bachelor in B Ed, ठीक है। अगर आप फर्स्ट ईयर के बी एड हैं तो भी आप इसके लिए एलिजिबल कहें, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे दे रखा है ना, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। आगे बात करते हैं, देखिएगा ग्रेजुएशन, यहाँ पे अगला पॉइंट दिखाओ, graduation with at least fifty five forty five percent marks appearing first year bachelor degree in B Ed, ठीक है। यहाँ पे सिंपल से तरीके से बोला गया है, जो कि बी एड में अगर आप फर्स्ट ईयर के कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पे देखिए इन अकॉर्डिंग एन सी ई टी, ठीक है, उसके N C E T, N C T E के अकॉर्डिंग होना चाहिए, ठीक है, ये ने जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। और अगला पॉइंट जो बात कर लेते हैं, यहाँ पे फर्स्ट ईयर के कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे क्या दिखा हुआ है जो कि आप देख सकते हैं, सीनियर सेकेंडरी और उसके साथ में भी at least fifty percent marks होना चाहिए। और साथ ही अगर आप बी एल एड की बात करें तो फाइनल ईयर के स्टूडेंट आप होने चाहिए, बी एल एड, क्या बी एल एड जो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, देखिएगा आपके एलिमेंट्री एजुकेशन में बात करते हैं, यहाँ से यहाँ पे अगला पॉइंट जो दे रखा है ये क्वालिफिकेशंस हैं आपकी, मैं उनके बारे में बता रहा हूँ आपको, ठीक है। टेन प्लस टू आपके साथ होना चाहिए, साथ ही अपीयरिंग में आपका फाइनल ईयर में आपका बी ए हो या बी एस सी, और यहाँ पे दे रखा है ना, यहाँ पे देख सकते हैं अपीयरिंग इन आपका देखिए यहाँ पे क्या दे रखा है बी ए या बी एस सी, और साथ ही आपका बी के बी एस सी हो या बी एड हो डायरेक्ट, या फिर आपका B S C B Ed होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ आपको देख, देखनी होगी, अच्छे से गौर करना होगा इस लाइन वाली को, इस वाली लाइन को, ठीक है। बी एड होता है आप तो एक तो सिंपल बी एड होता है, एक होता है आपका B S C Ed, B S C Ed है ना, एक होता है आपका बी एड, एक होता है बी एस सी एड। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा भाई, ठीक है। ये आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट है तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही अगला पॉइंट जो दे रखा है वो आपका graduation with at least fifty percent marks appearing first year candidate special education. अगर आप स्पेशल एजुकेशन से अगर कोई आप ग्रेजुएशन बी एड कर रहे हैं तो भी आप फाइनल ईयर के कैंडिडेट हैं तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो कुल मिला के अगर अपीयरिंग कैंडिडेट हैं तो वो अपना देखिए इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। अपीयरिंग वालों के लिए मैं बता रहा हूँ भाई, ठीक है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा कि आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, और बाकी बीएड वाले फर्स्ट ईयर वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं, ठीक है। ये चीज़ मैंने आपको अभी बता दी है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। और बाकी देखिए आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको भाई मैं आपसे बोलना चाहूँगा, इस नोटिफिकेशन को देखना होगा आपको। ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, इस चीज़ को आपको देखना होगा। देखिए सेंटर्स आपके सभी जगह अवेलेबल कराए गए हैं, जो कि आप देख सकते हैं। अपने स्टेट्स के अकॉर्डिंग आपको जहाँ भी अच्छा लगता है एग्जाम सेंटर वहाँ पर आप फिल कर लेंगे, ठीक है। एग्जाम की बात करें, ऑनलाइन मोड में होने वाला है, ठीक है। एग्जाम का टाइम टाइपिंग किस टाइप से होगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। टाइप भी मैं आपको दिखा देता हूँ, इस टाइप का आपका स्क्रीन रहने वाला है। अगर आपने एग्जाम ऑनलाइन नहीं दिया है तो काफ़ी कैंडिडेट ने दिया होगा, लेकिन काफ़ी को डाउट रहता है, फिर भी इस वीडियो को देखने के बाद उनका डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना होगा, सर इस चीज़ का आपको ध्यान रखो, ठीक है। अच्छे से एकदम फॉर्म भरो, कोई गलती मत करो। एग्जाम लैंग्वेज की बात करें तो एग्जाम आपका ट्वेंटी यानी कि टोटल जो आपकी रहने वाली लैंग्वेज बीस लैंग्वेज में आपका एग्जाम होना है। ये नहीं आपको जो लैंग्वेज अच्छी लगती है, जिनमें आप एक्सपर्ट हैं, वही लैंग्वेज आप सेलेक्ट करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म भरते टाइम, ठीक है। ये चीज़ें हैं, देखिए आप यहाँ पे दे रखी हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन, एक बार अच्छे से आपको रीड जरूर करना होगा, ठीक है। और देखिएगा मैं आपको कंप्लीट डिटेल तो बचा चुका हूँ, फिर मेरे हिसाब से कोई डाउट नहीं रहा होगा। एक बारी मैं आपको एक एक चीज़ और दिखा देता हूँ, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। एग्जाम सेंटर में अभी आपको बता ही दिया, ठीक है। आ, थोड़ा सा वेट करिएगा, ये आपको मैं ऑनलाइन एग्जाम के बारे में बता चुका हूँ। सबसे पहले जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो आप सभी के सामने देखिए इस टाइप से इंटरफेस होगा, ठीक है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इस टाइप से, ठीक है। सिंपल सी आप जब आप एग्जाम देने जाएंगे, मैं आपको उनके लिए बता रहा हूँ जिनको एग्जाम नहीं दिया है ऑनलाइन, उनके लिए केवल, ठीक है। उसके बाद आपकी यूजर आईडी होगी, पासवर्ड डालना होगा, यहाँ पे साइन इन वाले बटन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद देखिए क्या होता है, आप सभी के सामने इस टाइप से इंटरफेस खुलता है, जो कि यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस दे रखे होते हैं, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। सही नंबर पर आपको एक नंबर मिलेगा, जो कि यहाँ पे बताया जाएगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। और कुछ इस टाइप से, ठीक है ना। आगे बात करते हैं, देखिएगा यहाँ पे आप क्लियरली दे रखा है, आप अटैम्प्ट करेंगे तो कैसा सिंबल होगा, कैसा कलर होगा, अटैम्प्ट नहीं करेंगे तो इस चीज़ को आप देख लेंगे एक बार, ठीक है। मैं आपको बता दे रहा हूँ, नोट कर लेना इस चीज़ को, ठीक है। जैसे ही आपके सामने एग्जाम स्टार्ट होता है तो आपके सामने क्वेश्चन होगा इस टाइप से, और इस टाइप से आप सभी के सामने विकल्प दे रखे होंगे। उसका जो भी आपका ऑप्शन होगा उस सेलेक्ट करना होगा, ए है, बी है, सी है, डी है, उसको सेलेक्ट करना होगा और उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा, ठीक है, अगला क्वेश्चन लगाने के लिए। तो ये चीज़ें हैं, आपको इस टाइप से देख लेनी है, मैं भाई आपको बता चुका हूँ, ठीक है। ऑनलाइन एग्जाम एग्जाम आपका ऐसा ही होने वाला है। सेकेंड जो आप पेज देख सकते हैं, ठीक है, इस टाइप से ही आपका यानी कि होने वाला है, ठीक है ना। तो मैं आपको कंप्लीटली बता चुका हूँ क्या है, ठीक है। और इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कहाँ से करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले भाई मैं आपसे बोलना चाहूँगा टेलीग्राम चैनल पे जाना होगा। टेलीग्राम चैनल का नाम है PRINCE EDUCATION POINT, ठीक है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, या फिर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे ही आप यहाँ पे आएंगे तो आप सभी के सामने देखिए CTET 2021 ऑफिशियल नोटिफिकेशन के नाम से आपको नोटिस मिल जाएगा। इस पर आपको क्लिक करना होगा, डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद इसको क्लिक करना होगा, ओके करना होगा। आप सभी के सामने इस टाइप से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। और देखिए यहाँ पे 56 पेजेस हैं, आप एक बार देख लेंगे तो मुझे नहीं लगता कोई भी डाउट रह जाएगा। वन बाई जो भी आपका डाउट है उसी को देखिए। वैसे तो मैंने सब डाउट बता ही दिया इस वीडियो में, ठीक है। मेरे हिसाब से फिर भी कोई डाउट है तो देख लेंगे, ठीक है ना। I hope मैं आपको पूरी तरह से आपको समझा पाया हूँ और अच्छे से आपको समझ में आ चुका होगा। अप्लाई कैसे करना है इस वीडियो में आपको फ़ोन से अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कुछ देर में वीडियो बनने वाली है, उसके ऊपर ही मैं आपको बता दूंगा वीडियो, ठीक है। तो कंप्लीटली बताने वाला हूँ उसमें आपको फॉर्म आपको कैसे अप्लाई करना है मोबाइल फ़ोन से अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो, ठीक है। तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा, उस वीडियो का लिंक आपको description box and I button दोनों पर दे दूंगा, ठीक है, या फिर चैनल पर जाके भी देख लेंगे।
अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो आपसे कहना चाहूँगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक करिएगा, शेयर करने सभी दोस्तों में कन करिए जरूरत है जब कैसी लगी वीडियो। मिलते हैं बाकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।